मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में विश्वकर्मा पूजा कब है, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने की विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, विश्वकर्मा पूजा हिंदू कैलेंडर के अनुसार प्रत्येक वर्ष आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है और इसे कन्या संक्रांति के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन भगवान विश्वकर्मा का जन्म हुआ था, इसलिए आज के दिन पूरे भारतवर्ष में पूरे विधि विधान के साथ भगवान विश्वकर्मा जी की जयंती मनाई जाती है। इस दिन भगवान विश्वकर्मा की पूजा अर्चना करने से भक्तों की सभी मनोकामना पूरी होती है, साथ ही व्यापार में तरक्की और उन्नति प्राप्त होती है। इनकी पूजा करने से नई ऊर्जा का संचार होता है और व्यापार या निर्माण आदि जैसे कार्यों में आने वाली मशीनें, वाहन आदि कभी खराब नहीं होते हैं। इसलिए विश्वकर्मा पूजा लगभग सभी दफ्तरों में, कार्यालयों में, बड़ी-बड़ी उद्योग फैक्ट्रियों में, वर्कशॉप में, दुकानों और घरों में मनाया जाता है। विश्वकर्मा पूजा के दिन स्नान आदि करके साफ व शुद्ध वस्त्र पहनकर पूजा स्थल पर एक चौकी पर भगवान विश्वकर्मा की प्रतिमा स्थापित करें। इसके बाद जल या गंगा जल से भरे कलश में हल्दी और चावल को चढ़ाकर कलश में रक्षा सूत्र बांधकर कलश पर स्वास्तिक चिन्ह बनाकर कलश की स्थापना करें और स्थापित प्रतिमा पर हल्दी, अक्षत और रोली लगाकर भगवान विश्वकर्मा को अक्षत, फूल, चंदन, धूप, अगरबत्ती, दही, रोली, सुपारी, रक्षा सूत्र, मिठाई और फल आदि अर्पित करके धूप दीप से आरती करें। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में विश्वकर्मा पूजा 17 सितंबर दिन बुधवार को मनाया जाएगा।